कि एक पेंशिन मिलेगी एक ज़िट का दर्जा मिलेगा दूतरे को नहीं मिलेगा पर फिर अपने हाप को देंगोई को डेंगोगा करती है लेकพर को राइफल ले कर उसके आसे गला कर देते हो उसके दिल में बहुताब पैदा करते हो उसको आप 6 महीने की ट्रेनिंग देते हो दूसरी तरफ चाइना के जवान को 5 साल की ट्रेनिंग मिलती है राइफल लेकर उसके सामने ख़ळा कर देते हो उसके दिल में भाई पैदा करते हो एक जवान और दूसरे जवान के बीच में फूट डालते हो कि एक को पेंशन मिलेगी एक को शहीद का दर्जा मिलेगा दूसरे को नहीं मिलेगा और फिर अपने आपको देश बगत कहते हो यह कैसे देश बगत है फिल्म स्टार जैसी फोटो थी उस लड़के की फिल्म स्टार बॉलीवुड च्टार ती फोटो थी मैं सोच रहा था देखो इस युवा ने जान दी श्पीकर सर अजच मोड़े अजच मोड़े एक आद्वी सब्पर भारी अजच मोड़े मैं ने ता पत्पर पक्से या नोज़त करना से उंगा गलत बयानी करके सवंपो गुमराह करने की कोशिद नहीं की आदिए दोरान अक्वा सीबाउं की सुरक्षा दोरान ये हमारा कोई अगली वील का जवान सहीर होता है उसके एक करोर लुपे की धनराज चाहाईथा की रूप में ये सपकार की दर्थ बयानी से सब्सक्राइड करने की कोशिट नहीं की आनी काइए संसर मवल, अजय को पीकर सर्थ, पीकर सर्थ, देखिये, तो राजनाज सिंग्जी की एक राय है, मेरी एक राय है, सच्चाई अगनी वीरों को मालुम है, हमें बोलने की जरूरत नहीं है अगनीवीर को किस चीज़ का सामना करना पड़ता है शहीत का दर्जा मिलता है या नहीं मिलता है कॉंपनसेशन मिलता है नहीं मिलता है पेंशन मिलती है नहीं मिलती है वो उसको मालूम है पॉइंट ओपॉडर है मानिवर अब सदन के सामने दो स्ट्रेट्मेंट हुए एक हुआ दिपस्ट के नेता का दूसरा हुआ मान्या राधनासिंग जी का रक्षामंत्री जी का एक कहते हैं कि एक करोर रुपया नहीं मिलता है स्ट्री राधनासिंग ने अधिकरूत रुप से कहा कि मारे जाने वाले अगनीदूर को जो सही दोता है उसको एक करोर डुपया मिलता है उनको फैक्चुल पोदिशन सदन पर रखनी चाहिए मन्यवर यह सदन जूट बोलने की जगा नहीं है मन्यवर यह सच बोलना चाहिए और अगर और अगर यह नहीं रखते हैं तो उनको यह सत्यापन नहीं करते हैं अपने स्टेट्मेंट का तो उनको सदन और देश से और अगनिवीरों से माध्भी मांगनी चाहिए मन js complac अगनिवीर की अगनिवीर की सच्चाई मैंने फ्लॉर सो दाऊस पर रखी है और राजनात सिंग ने जी ने भी कहा है जो reality है वो हिंदुस्तान की सेना को मालूम है वो अगनिवीरों को मालूम है उनके कहने से या मेरे कहने से कोई फरक नहीं पढ़ता सच्चाई को उनको मालू में उनको मालू में सच्चाई कौन बोल रहा है गरो मत गरो मत गरो मत क्योंकि सर ये विशय गंबीर है और अभी माने ग्रेमंत्री जी ने जो बाद लखे है कि दो स्टेट्मेंट जो रक्षा मंत्री जी ने बटाया सदन को और माने विपक्स के नेता राउल गंदी जी ने तो स्टेट्मेंट रखा है इसमें इन्हों ने जो कहा है कि रक्षा मंत्री बोलने से क्या फरक पड़ता है इतना हलका पुलका कैसे स्टेट्मेंट दे सकता है लीडर अफ उपोजिशन इसलिए सर इन्हों ने जो बात रखा है कुछ भी करना चाहिए और हम लोग में से अन्यम करें मुताबिक अपना पर रखेंगे सर्थ और स्टिकर सर देश की सेना जानती है पुरा देश जानता है कि अगनिवीर स्केम सेना का स्कीम नहीं है पीमो का स्कीम है और पूरी सेना जानती है कि स्कीम प्राइम मिनिस्टर का ब्रेंचाइल्ड था स्कीम सेना का ब्रेंचाइल्ड नहीं था जैसे जैसे नोट बंदी की गई वैसे ही आर्बिटरी तरीके से अगनिवीर योजना के संबंध में बहुत सारे लोगों से 158 आर्गनाईजेशन के साथ सीधा संबाद असना पर दुगा है उनके सिधाव लिए गए हैं तब यह अगनिवीर योजना लाई गई है और बहुत सोच शमचकर यह योजना लाई गई है और मैं यह भी असमच कर देना चाहता हूं इस प्रकार की योजनाएं दुनिया के कई डेसों में है यूएस पे है यूके में है वहाँ पर किसी को कोई किसी प्रकार की आपती नहीं है अब बिना अगनिवीर योजना के बारे में समझे बिना उस संबंध में कोई पूरी जानकारी हासिल किये इस तरीके से सदन को गु कसर इनको अगनीवीर अच्छा लगता है आप उसको रखिए हम उसको बगल देंगे हटा देंगे क्योंकि हम सोचते हैं कि अगनीवीर सेना के खिलाफ है जवानों के खिलाफ है देश बक्तों के खिलाफ सकीम है हम इसकीम को नहीं चाहते हैं अगली बार हिंदुस्तान की हिस्ट्री में कि अगनी बीर करने करके जो है राहूल गांधी लोग समाने ब्राहंगामा खरी कर दिये उन्होंने बोल ले थे जब भी आगनी बीर जो है मतलब जिसकी दियान्त होती है तो उन्हें जो है सहीद का दर्जा नहीं देता है सरकार यह मतलब बहुत गलत करते हैं इस पर जो है मतलब वहां पर अच्छा मंत्री जी थे उट खरे हुए राजनासीं जी और बोल रहे थे कि राहूल गांधी यह मतलब लोगों को भड़मीत करना बंद करते हैं यानि कि वह बता रहे थे राजनासीं कि जो भी सहीना मतलब अगनीवीर का जिसकी मौत होती है जो सहीद होते हैं उन्हें उनको एक करोर रुपिया दिया जाता है और भी जो शुरुदा हो दिया जाता है आमिस साथ थे मानिये गिरी मंत्री जी वह बोल ले थे कि एक करोर का देते हैं जो दुसरे देश के साइना उनके सामने खरे कर देते हैं और इसमें उनको खाम्याजा भुकतने भी मिलता है तो इस पर क्या आपका सोचना है कि राहूल गांधी जो कह रहे थे वह सही कह रहे थे तो आप अपना बात को बताईएगा आपको क्या हाकिकत है आपक वमेस सेक्षन में जरूर बताईएगा यह आपसे नियदन है और जया गुजारिस है कि पॉमेस सेक्षन में जरूर बताईएगा